Good morning class. Today we discuss the answers of story sum addition that I given you yesterday. कल जो मैंने आपको स्टोरी सम्स दिया था होमवर्क में रिवीजन में कहा था कि इसके आंसर्स को आपको खुद से बनाना है, उसके आंसर्स को आज हम डिस्कस कर ओके तो आपने आंसर्स तो बना ही लिया होगा क्योंकि मैंने बहुत सारे स्टोरी सम्स आपको रिवाइज कराए थे। तो अपनी कॉपी बाहर निकाली और अपने आंसर्स को चेक करिए ओके चलिए पहली स्टोरी पढ़ लेते हैं। There are thirty six boys and twenty seven girls in class two. Class two में बॉयज़ कितने हैं? थर्टी सिक्स एंड गर्ल्स कितनी है? Twenty seven. How many students are there in class two? मैंने आपको बताया ही था कि जब हम क्लासरूम में होते हैं तब हम स्टूडेंट होते हैं। क्या होते हैं? स्टूडेंट होते हैं। ऐसे अगर हम किसी पार्टी में हैं, किसी पार्क में हैं तो हम चिल्ड्रन बोलते हैं। तो there are thirty six boys and twenty seven girls in class two. How many student are there in class two? Statement में लिख सकते हैं नंबर ऑफ बॉयज़। आप ये भी लिख सकते हैं number of boys in class two, वो भी स्टेटमेंट राइट होगी। मैंने छोटा ही लिखा नंबर ऑफ बॉयज़, बॉयज़ कितने हैं? Three six thirty six. Number of girls in class two भी आप लिख सकते हैं, मैंने सिर्फ लिखा number of girls two seven twenty seven. Total students in, मैंने आपको बताया था कि अगर आपको लगे कि आपकी स्टेटमेंट लंबी हो रही है तो आप कहाँ आ जाएंगे, नेक्स्ट लाइन में total student in class two, arrow से आगे नहीं जाना है। ऐड कर लेते हैं, six plus seven thirteen, one carry, one plus three four, four plus two six. तो टोटल कितने स्टूडेंट हैं क्लास टू में? Sixty three. ओके, नेक्स्ट पढ़ लेते हैं। There are sixty five mangoes, fruit पता है आपको आजकल मैंगोज़ का सीज़न भी है, in one basket and thirty six kiwis, एक दूसरे फ्रूट का नाम है kiwis, in the other basket. Fruits खाने भी चाहिए एंड अभी तो मैंगोज़ का सीज़न भी है। How many fruits are there in both the basket, तो टोटल कितने फ्रूट्स हैं। यहाँ भी मुझे क्या कर लेना है, ऐड कर लेना है। एक मिनट देख लेते हैं। Number of mangoes. यहाँ भी मैं बताऊँ, आप लिख सकते हैं number of mangoes in first basket. थोड़ी स्टेटमेंट लंबी कर सकते हैं, लेकिन आप नंबर ऑफ मैंगोज भी लिखेंगे तो गलत नहीं होगा। तो number of mangoes six five sixty five, number of kiwis in second basket भी हम लिख सकते हैं, मगर हमने लिखा number of kiwis three six thirty six plus total fruits. अगर हम इतना भी स्टेटमेंट में लिखते हैं तो भी रॉन्ग नहीं होगा, लेकिन टोटल फ्रूट्स इन बास्केट्स, यहाँ भी स्टेटमेंट लंबी होगी, मैं दूसरी लाइन में इन बास्केट्स, ये दो अलग अलग बास्केट है इसलिए मैंने बोला baskets. Five plus six eleven, one carry, one plus six seven, seven plus three ten. तो टोटल कितने फ्रूट्स हैं? वन जीरो वन यानी वन हंड्रेड वन। राइट ही हुआ होगा आपका आंसर। फिर भी अगर कहीं भी थोड़ी गलती है तो उसको राइट कर लेंगे। इसके साथ नेक्स्ट रिवीजन दे रही हूँ, उसे आप करेंगे। Okay, thank you.